Hello everyone, welcome to Electrical Engineering MCQs. आज के सेशन में हम लोग Model Question Paper डिस्कस करने आ रहे हैं for the examination of power grid diploma trainee electrical, जो कि एग्जाम आपकी सेवनटीन्थ ऑफ दिसंबर को कंडक्ट होने जा रही है। उसी को ध्यान में रखते हुए हमने स्पेशल सीरीज की शुरुआत की है मिक्स्ड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। ये हमारा उसी सीरीज का ये पार्ट नंबर फोर है। अगर इसके पहले के प्रीवियस सेशन that means तीन पार्ट्स अगर आपने नहीं देखे होंगे तो यहाँ पे आई बटन पे आपको लिंक प्रोवाइड करा देता हूँ, वहाँ पे क्लिक करके जाके देख सकते हैं, या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो सारे लिंक्स है आप उसको ओपन करके भी जाके देख सकते हो। काफ़ी इंपॉर्टेंट से क्वेश्चंस हम लोग आज के सेशन में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलिए हम लोग इस सेशन को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम लोग हमारे प्रीवियस सेशन का आंसर देख लेते हैं, ठीक है। उसका क्वेश्चन हमने जो पूछा था हमारे थर्ड नंबर का सेशन, जो हमारा प्रीवियस सेशन था कल का, उसमें हमने ये क्वेश्चन पूछा था। क्वेश्चन का था, हालांकि रिलेटेड मैंने इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन का कंसेप्ट भी आप, आपको मैंने उसमें एक्सप्लेन किया था और प्रैक्टिकल अप्रोच भी इसका बताया था। क्वेश्चन क्या था, solid state power supplies are protected from high voltage surges due to lightning using solid state power supplies, ठीक है। एस एम पी एस जो रहते हैं हमारे पास, वो हम उसको प्रोटेक्ट करते हैं, एक हमारा एक कंपोनेंट रहते हैं उसको हम लोग कहते हैं सिलिकॉन कार्बाइड वैरिस्टर्स, ठीक है। उसको हम लोग वैरिस्टर करके भी यूज़ करते हैं, ठीक है। तो उसका जो प्रैक्टिकल अप्रोच है और उसको कैसे इंप्लीमेंट करते हैं हमारे सर्किट्स में, चार्जर्स में वगैरह, S M P S units में, उस वो भी मैंने आपको उसमें एक्सप्लेन किया है, ठीक है। तो उसको जाके देखना होगा जिन स्टूडेंट्स ने नहीं देखा होगा, ठीक है। और इसका सबसे पहले हमें करेक्ट आंसर दिया, उनका नाम है, उन टेन स्टूडेंट्स का नाम है Suraj Guru, Akash Yadav, Priya Jha, new tech, Sandeep Kushwaha, Jainendra Kumar, Yatri engineer, Mann Ki Baat, Mukund Murari and Preeti Bhatt. So shout out to you guys, you were the top ten students जिन्होंने इसका करेक्ट आंसर हमें एक सबसे पहले कमेंट बॉक्स में कमेंट किया है। And I appreciate all of those people, people as well जिन्होंने इसके बाद में इसका करेक्ट आंसर हमें मार्क किया, ठीक है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं and appreciate those as well, but due to time constant मैं आपका नाम यहाँ पे नहीं ले पाऊंगा, ठीक है। तो अगर आप भी चाहते हो कि आपका नाम मैं मेरे नेक्स्ट सेशन में लूँ तो आपको टॉप टेन में आना है और आपको सबसे पहले करेक्ट आंसर जो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होगा हमारे इस सेशन के जो एंड में मैं आपको क्वेश्चन पूछूंगा, ठीक है। ये हमारे थर्ड सेशन का ये क्वेश्चन था, ठीक है। तो चलिए हम लोग इस सेशन को शुरू करते हैं with our very first question. Simple to moderate level के क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, capacitance of a capacitor is given by. हमारे capacitance of a parallel plate का हम लोग कैपेसिटेंस का फॉर्मूला पूछा है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, अगर आपको ब्लर हो रहा होगा तो यहाँ पे C is equals to epsilon zero epsilon R into A by D. अब यहाँ पे जो टर्म्स है एप्सिलॉन का हम लोग क्या लिखते हैं, इसको अगर आप लोग एप्सिलॉन से भी रिप्लेस करते हैं तो भी आप चलेगा, ठीक है। एप्सिलॉन क्या है हमारा, ये है हमारा एप्सिलॉन जीरो जो है हमारा permittivity of permittivity of vacuum है, ठीक है, permittivity of vacuum. Epsilon R क्या है, ये हमारे रिलेटिव परमिटिविटी है। ए क्या है, एरिया ऑफ द प्लेट है, प्लेट का area, and D is a distance between, that means gap between that plate, ठीक है। कैपेसिटर का सिंबल कुछ इस तरीके से रहता है, distance between this gap, okay. और ए जो है ये एरिया हो गया इसका। तो इसका कैपेसिटर जो है, कैपेसिटेंस का है हमारा, कैपेसिटर का हम लोग कैसे कौन से फार्मूला से लिखते हैं, C is equals to epsilon zero into epsilon R into A by D. Option D इसका करेक्ट आंसर था। देखते हैं हमारा next question, question number two. Bipolar junction transistor is a dash control device. BJT जो है हमारा ये फ्रीक्वेंसी कंट्रोल डिवाइस है, रेजिस्टेंस कंट्रोल है, वोल्टेज कंट्रोल है, फिर करंट कंट्रोल। तो काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसके कॉन्ट्रारी एक क्वेश्चन आपको ऐसा पूछा जा सकता है कि फेट जो है, फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर, वो वोल्टेज करंट, वोल्टेज कंट्रोल है या फिर करंट कंट्रोल। तो बीजेटी तो अभी ये तो करंट कंट्रोल डिवाइस है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। It is a current control device. अगर आपको फेट पूछा जाए फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर, तो वो हमारे वोल्टेज कंट्रोल डिवाइस रहते हैं। दोनों भी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। फेट जो है हमारा वोल्टेज कंट्रोल डिवाइस है और स्विचिंग में जो है वो वेरी करता है बीजेटी से, ठीक है। तो ये दोनों भी चीज़ें आपको ध्यान में रखने का। बीजेटी अगर पूछा तो करंट कंट्रोल है, अगर फेट पूछा तो वोल्टेज कंट्रोल डिवाइस है। ओके, सो देखते हैं हमारा next question, question number three. The yoke in a large DC machine is made up of. Yoke जो रहता है, योक क्या रहता है, हम लोग उसको क्या कहेंगे, आउटर फ्रेम। डीसी मशीन का जो आउटर फ्रेम रहता है वो किससे बना रहता है, वो बना रहता है हमारे कास्ट स्टील से, लार्ज डीसी मशीन का। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। और वो हमारे कास्ट आयरन या फिर कास्ट स्टील से भी बना रहता है। और स्मॉल डीसी मशीन में हमारा कास्ट आयरन या फिर लार्ज डीसी मशीन में ये कास्ट स्टील से बनाया जाता है। लार्ज डीसी मशीन की अगर बात करें तो ये कास्ट स्टील का बनाया जाता है। बेसिकली कास्ट आयरन का भी हमारे स्मॉल डीसी मशीन में ये बनाया जाता है, ठीक है। अगर स्मॉल पूछा है तो कास्ट आयरन इसका परफेक्टली करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये हमें मैकेनिकल स्ट्रेंथ भी देता है और ये मैग्नेटिक फ्लक्स को भी कैरी करता है, ठीक है। फील्ड वाइंडिंग के द्वारा जो मैग्नेटिक फ्लक्सेस प्रोड्यूस होते हैं वो योक कैरी करता है और मैकेनिकल स्ट्रक्चर भी प्रोवाइड करता है हमारे वाइंडिंग्स को। ओके, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर था। The next question is question number four. In a balanced star connected system the voltages are dash ahead of their respective phase voltage. Important question है, ध्यान से सुनिएगा। बैलेंस्ड स्टार कनेक्टेड सिस्टम में जो लाइन वोल्टेज है वो थर्टी डिग्री अहेड रहते हैं, ठीक है। बैलेंस स्टार सिस्टम में अगर तीन फेजेस के बीच में डिफरेंस पूछा जाए तो वो वन ट्वेंटी डिग्री होगा, बट लेकिन यहाँ पे जो बैलेंस स्टार फेजेस में लाइन वोल्टेज कितने से अहेड रहते हैं, कितने डिग्री से अहेड रहते हैं फेज वोल्टेज से, ठीक है, वो थर्टी डिग्री से अहेड रहते हैं। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। क्या देखिए ये बैलेंस्ड थ्री फेज सिस्टम है, ठीक है। I will highlight this phases. ये तो हो गया हमारा वी आर फेज, ये तो हो गया हमारा B Y phase and this is one is a B phase, ठीक है। अभी हम लोग यहाँ पे मैं रिस्पेक्टिवली आपको बता देता हूँ, ठीक है। ये तो आर फेज हो गया, ये हो गया न्यूट्र-, न्यूट्रल, ये हो गया वाई और ये हो गया बी फेज, ठीक है। अगर हमें किसी आर या फिर अगर हम लोग एन के बीच का वोल्टेज मेजरमेंट करते हैं तो वो हो गया हमारा फेज वोल्टेज। अगर हम लोग आर से लेके वाई के बीच में मेजरमेंट करते हैं तो वो हो गया हमारा लाइन वोल्टेज। ये तो आपको पता ही होगा, ठीक है। फेजर डायग्राम में आप देख सकते हो, अगर हमें वी आर लिखना होगा तो वी आर हम लोग क्या लिखेंगे, V R will be equal to V at an angle of zero degree. V Y अगर हमें लिखना होगा तो V at an angle of minus one twenty degree, क्योंकि तीनों भी डिग-, तीनों जो फेजेस है वो वन ट्वेंटी डिग्री से अप प्लेस्ड है, that means these are one twenty degree apart from each other, ठीक है, बैलेंस्ड सिस्टम में, ओके। और वी बी जो हो जाएगा वो हो जाएगा V at an angle of one twenty degree, इस फेजर डायग्राम में देख सकते हो। इसी तरीके से अगर हमें लाइन वोल्टेज निकालना है बिटवीन फेज, अगर आर या फिर आर वाई के बीच में लाइन वोल्टेज निकालना है तो हम लोग कैसे निकालेंगे, V R Y will be equals to V R minus V Y, okay. तो क्या हो जाएगा, V at an angle of zero, V Y का वैल्यू कितना है, वो है हमारा V at an angle of minus one twenty degree, correct. तो इसको अगर आप सॉल्व कर लेते हो you will get root three times of V at an angle of thirty degree, ठीक है। कॉम्प्लेक्स को, कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन को सॉल्व करना होगा, सिंपल है, ठीक है। दैट मीन्स जो ये हमारे लाइन वोल्टेज है these are ahead of thirty degree by with their respective phase voltages, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, मैंने इसके लिए आपको ये बैलेंस थ्री फेज सिस्टम भी यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। अगर थ्री फेजेस की अगर बात करें तो वो कितने डिग्री से प्लेस्ड रहते हैं, तो वन ट्वेंटी इसका करेक्ट आंसर मार्क करना है, ठीक है। बट जल्दबाजी में आप इसको वन ट्वेंटी मार्क करके मत आना, ठीक है। Next question is question number five. twenty turns iron core inductor is connected to a hundred volts fifty hertz source. The maximum flux density in a core is one weber per meter square. The cross sectional area of the core in the transformer is, यहाँ पे क्रॉस सेक्शनल एरिया पूछा गया। तो देखिए आरएमएस वोल्टेज जो है हमारा ट्रांसफार्मर का, उसका फॉर्मूला क्या है, E is equals to, E is equals to four point four four into F into phi into N, okay. इस केस में एफ क्या है, हम लोग फ्रीक्वेंसी है, बी क्या, फाई क्या है हमारे फ्लक्सेस को, तो फाई को हम लोग ऐसा भी लिखते हैं बी इंटू ए, और एन जो है हमारे नंबर ऑफ टर्न्स है, correct, N is the number of turns. तो इसमें सारे वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर लेते हैं तो ए का वैल्यू हम लोग फाइंड आउट कर पाएंगे, क्योंकि ए ही हमें निकालना है, क्रॉस सेक्शनल एरिया है तो हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो ई हमारे पास कितना है, हंड्रेड वोल्ट है, ठीक है।
Is equal to four point four four into F कितना है, फिफ्टी हर्ट्ज है, फिफ्टी इंटू बी कितना है हमारे पास, बी का वैल्यू है हमारे पास वन, मैक्सिमम फ्लक्स डेंसिटी, इसी को हम लोग क्या लिखते हैं नोटेशन से B, that means one into area तो हमें फाइंड आउट करना होगा, एरिया को वैसे लिख लेते हैं, और एन कितने नंबर ऑफ टर्न्स है हमारे पास, ट्वेंटी टर्न्स है, ठीक है। तो अगर आप लोग इसको सॉल्व करेंगे तो you will get the value of A as a zero point zero two two. Area किस में रहता है, मीटर स्क्वायर में, ओके, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन था एक इक्वेशन के बेसिस पे। The next question is question number six. देखिए कैलकुलेशन बेस्ड जो प्रॉब्लम्स रहेंगे आपको इसी तरीके से पूछे जाएंगे, ठीक है। The next question is an alternator is supplying a load of 400 kilowatt at a power factor of 0.8 lagging. एक हमारा अल्टरनेटर है वो सप्लाई कर रहा है 400 किलोवाट 0.8 पावर फैक्टर पे, ठीक है। अगर हमारा पावर फैक्टर यूनिटी अगर हमने कर दिया, ठीक है, यूनिटी अगर हमने कर दिया तो कितने किलोवाट अल्टरनेटर हमारा सप्लाई कर पाएंगे सेम केवीए लोडिंग के लिए, ठीक है। इसके लिए आपको सबसे पहले तो पावर ट्रायंगल का एक कंसेप्ट आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। पावर ट्रायंगल में हमारे पास तीन पावर्स रहते हैं, ठीक है, रियल पावर, ठीक है, रिएक्टिव पावर और ये हाइपोटेनस जो है ये अपेरेंट पावर। ये क्या है हमारा एस, ये क्यू और ये पी, करेक्ट। तो इस केस में हमारे पास एक्टिव पावर को हम लोग कैसे निकालेंगे, V R M S into I R M S into cos phi. Reactive power को हम लोग क्या लिखते हैं, इंटू साइन फाई से अगर हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं। अपेरेंट पावर क्या होता है, V R M S into I R M S. और एस को अगर हम लोग लिखते हैं that is hypotenuse is equal to, that means जो अपेरेंट पावर है ये हमारा P plus J Q, correct. तो एस को हम लोग कैसे निकालेंगे, एस को हम लोग इस तरीके से भी निकाल पाएंगे, P square plus Q square, ठीक है। और फाई जो है हमारा फेज डिफरेंस है ये between voltage and line current. और पावर फैक्टर अगर हमें निकालना होगा कॉस फाई, तो हम लोग कैसे निकालेंगे, P by S, correct, active power upon apparent power, that means हमें कॉस फाई निकाल जाएगा। तो यहाँ पे किलोवाट रेटिंग कितना है, पी का वैल्यू हमारे पास कितना गिवन है, 400 वाट, करेक्ट। नेक्स्ट वैल्यू कितना है, कॉस फाई कितना है हमारे पास, 0.8 है। और हम लोग एस जो है केवीए अगर हम निकालेंगे, केवीए रेटिंग अल्टरनेटर का, तो वो क्या हो जाएगा, P upon cos of phi. तो पी कितना है हमारे पास, 400 अपॉन 0.8। इसको अगर आप सॉल्व कर लेते हो तो आपका वैल्यू कितना आ जाएगा, 500 केवीए, ठीक है। 0.8 से अगर हम लोग डिवाइड करते तो 500 इसका वैल्यू आ गया।
correct, 500 K V A, 500 K V A का ये रेटिंग है इसका, K V A rating of alternator है। तो अगर हम लोग इसको अगर मल्टीप्लाई करते थे cos phi, that means power factor अगर हमारा यूनिटी है नेक्स्ट कंडीशन में, तो अगर हम लोग 500 इंटू वन करते तो हमारे पास टोटल सप्लाई कितना हो जाएगा, 500 किलो वाट का, ठीक है। दैट मीन्स हम लोग एग्जिस्टिंगली कितना 400 किलो वाट सप्लाई कर रहे थे पॉइंट एट पावर फैक्टर पे, अगर हमारा कॉस फाई जो है वो 1 आ रहा है तो उस केस में हम लोग 100 मोर जो है वो सप्लाई कर पा रहे हैं। दैट मीन्स हमारा ऑप्शन डी जो है इस केस में करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे डी जो है हमारा इस केस में करेक्ट आंसर आएगा। That means we are supplying 100 kilowatt more when our power factor raise to unity. Option D इसका करेक्ट आंसर था। आई होप आपके क्वेश्चन समझ में आया होगा। We will see the next question. So the next question is, a field coil of a shunt motor has a resistance of 45 ohms at a 20 degree centigrade. Find the average temperature of the winding at the end of the run when the resistance is increased to the 48 ohms. The temperature coefficient of a resistance is 0.004 per degree centigrade. यहाँ पे क्वेश्चन में क्या गिवन है हमारे पास, एक फील्ड कॉइल है हमारी शंट मोटर की, ठीक है, जिसका रेजिस्टेंस है 45 ओम्स 20 डिग्री सेंटीग्रेड पे, ठीक है। हमें क्या पूछा गया है, एवरेज टेम्परेचर पूछा गया है जब हमारा winding end of the run पे, ठीक है, एंड ऑफ द रन पे जब हमारा रेजिस्टेंस है वो इंक्रीज हो गया 48 ओम्स पे, ठीक है, और टेम्परेचर कोएफिशिएंट भी हमारे पास गिवन है, ठीक, दैट मींस अल्फा का भी वैल्यू हमारे पास गिवन है, ठीक है। अल्फा का वैल्यू कितना है, 0.004 पर डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। तो अभी हमारे पास एक फॉर्मूला क्या रहता है रेजिस्टेंस टेम्परेचर का, रेजिस्टेंस और टेम्परेचर का डिपेंडेंसी, वो है हमारा R T is equals to R naught in bracket 1 plus alpha into del T. Del T क्या है हमारा, change in the temperature. Resistance R T क्या है हमारा, ये फाइनल टेम्परेचर पे रेजिस्टेंस कितना रहेगा, और आर नॉट क्या है हमारा इनिशियल, ठीक है, ये फाइनल पे कितना टेम्परेचर रहेगा, ठीक है। और अल्फा जो है हमारा टेम्परेचर कोएफिशिएंट है, और जो डेल टी है it is a change in temperature, ठीक है। इसमें हम लोग सारे वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर लेते हैं। आर टी का वैल्यू कितना है हमारे पास फाइनल का, ये 48 ओम्स का, यहीं पे हम लोग मार्कअप करके रखते थे। आर नॉट का वैल्यू कितना है हमारा, 45 ओम्स का है, ठीक है। और अल्फा का तो वैल्यू हमने ऑलरेडी बता दिया, ठीक है। और ये जो टेम्परेचर है हमारा टी वन, ये तो हो गया हमारा 20 डिग्री सेंटीग्रेड। और डेल टी क्या हो जाएगा हमारा, it will be equals to T two minus T one, ठीक है। तो हम लोग सबसे पहले तो ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। I will change the colour.
Okay, it will be 48 is equals to 45 जो इनिशियल रेजिस्टेंस था, ठीक है। आ, आ, ये जो है आर टी तो ये हमारा फाइनल रेजिस्टेंस है आफ्टर रन के बाद में, ठीक है, जो कॉइल के बाद में, जो कॉइल है शंट मोटर का रन होने के बाद में मोटर जो भी हमारा रेजिस्टेंस आया वो आया 48 ओम्स का, 45 इनिशियल था, 1 plus zero point zero zero four into del T, ठीक है। तो इसमें से हम लोग वैल्यू निकाल पाएंगे डेल टी का, जो कि आया हमारा 16.67 डिग्री। इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो आपको मिलेगा डेल टी का वैल्यू, ठीक है। और डेल टी का हमने क्या लिखा है यहाँ पे, T two minus T one, तो टी टू क्या हो जाएगा हमारा, ठीक है, द टेम्परे that means जो एवरेज टेम्परेचर कितना रहेगा वो रहेगा हमारा 20 इनिशियल प्लस ये इसमें एडअप हो जाएगा, ठीक है। तो कितना आएगा हमारा 16.67, तो it will be around 37, ठीक है, डिग्री सेंटीग्रेड। तो यहाँ पे जो क्लोज आंसर कितना है हमारे पास, option D, that means option D will be correct answer in this case, ठीक है। काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन था, ये एक फॉर्मूला ध्यान में रखिएगा बस आप, ठीक है। मैंने जो आपको बताया R T is equals to R naught into one plus alpha del T, ठीक है। इससे रिलेटेड काफ़ी बार एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आता है, ठीक है। सो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आएगा। देखते हैं हमारा next question, it's also important question, question number 8। The collector to emitter cutoff current, that means collector to emitter cutoff current ICEO of a transistor is related to the current collector to the base cutoff current ICBO as एक collector to emitter cutoff current ICEO transistor का कैसे रिलेट करता है हमारे collector to base cutoff current ICBO से। ICBO mainly आपको सबसे सिंपली अगर हम लोग डिस्कस करें तो इसका हमको रिलेशन पूछा गया है। अल्फा जो है हमारा कॉमन बेस करंट गेन है हमारे ट्रांसफार्मर का, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है option B, ICEO is equals to ICBO upon one minus alpha. अगर हम लोग इसको डिराइव करें तो डिराइव भी कर सकते हैं। तो बेसिकली I का रिलेशन हमें सबसे पहले तो पता होना चाहिए, वो होगा हमारा I B plus I C, correct. और I C that means majority plus minority carrier रहता है, ठीक है। तो फिर हम लोग इसको अगर डिराइव करेंगे तो एक, एक रिलेशन आ जाता है, ये फाइनल रिलेशन है हमारा I C B O upon one minus alpha आता है, ठीक है। अगर आपको इसका एक्सप्लेनेशन में चाहिए तो मैं हमारा नेक्स्ट सेशन में मैं इसको कवर कर दूंगा, बट इसको ध्यान में रखिएगा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। The next question is question number 9। When the different type of consumers are charged at a different uniform per unit rate, then the tariff is called. Important है, when the different type of consumers अगर हम लोग चार्ज करते हैं different uniform per unit rates पे, ठीक है, तो उसको हम लोग कहते हैं फ्लैट रेट टैरिफ। इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा, इसमें काफ़ी बार कंफ्यूजन होता है, ठीक है। टू पार्ट टैरिफ में मतलब क्या आता है, जब हमारा रेट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी वो डिपेंड करता है हमारे मैक्सिमम डिमांड पे, ऐसा क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। और हमारे यूनिट्स कंज्यूम पे, उस पर तो ऑब्वियसली रहेगा, यूनिट कंज्यूम और मैक्सिमम डिमांड पे अगर रहता है तो वो टू पार्ट टैरिफ रहता है। सिंपल टैरिफ क्या है, अगर एक फिक्स रेट ऑफ चार्ज है तो वो सिंपल टैरिफ के अंदर आता है। फ्लैट टैरिफ तो अभी हमने डिस्कस कर दिया। और ब्लॉक रेट टैरिफ क्या है, देखकर दैट मीन्स दो block, that means block succeeding अगर होते हैं तो उसका रेट ऑफ यूनिट जो है, दैट मीन्स पर यूनिट आपको कितना पे करना पड़ता है वो अगर कम होते जा रहा है तो वो ब्लॉक रेट टैरिफ के अंदर आता है, ठीक है। एक पर्टिकुलर ब्लॉक्स के अंदर आपके यूनिट कंज्यूम के ऊपर आपका यूनिट, that means जो रेट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई है वो हमारा स्पेसिफाइड रहता है, उसको हम लोग कहते हैं ब्लॉक रेट टैरिफ। ये चारों भी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करा दिया, ठीक है। That means when the different type of consumers are charge at a different uniform per unit rates then the tariff is called flat rate tariff. Option C इसका करेक्ट आंसर था। We will see the next question, which is question number 10, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में ध्यान में रखिएगा। एलिमिनेशन में हमने जो भी क्वेश्चंस कवर कराए थे उसमें ये इस टाइप के क्वेश्चन हमने कवर नहीं कराए, इसलिए यहाँ से ध्यान से सुनिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक रूम है हमारी, ठीक है, 12 बाय 12 मीटर की, it is lit up by 10 lamps, उसके अंदर 10 लैम्प्स है, to a fairly uniform illumination of 100 lumen per metre square. Calculate the utilization coefficient of the room given that the output of each lamp is 1600 lumens. एक ईच लैम्प का एक रूम रूम के अंदर जो इल्यूमिनेशन है वो है हमारा 1600 ल्यूमेंस, ओके। तो यहाँ पे हमें यूटिलाइजेशन कोएफिशिएंट निकालना है, ठीक है। That means coefficient of utilization तो हम लोग कैसे निकालते हैं यूटिलाइजेशन फैक्टर का, वो होता है हमारा total lumens reaching the working plane upon total lumens emitting from the source. Okay, utilization factor को हम लोग कैसे डिफाइन करेंगे, total lumens reaching the working plane, कितने ल्यूमेंस है टोटल वो रीच हो रहे हैं हमारे वर्किंग प्लेन पे, और कितने ल्यूमेंस इमिट हो रहे हैं वो लाइट के कारण, ठीक है, कितने ल्यूमेंस जो है हमारे लाइट से इमिट हो रहे हैं, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे एरिया तो हमारे पास फाइंड आउट करना पड़ेगा। I change the colour so that you won't get confuse. A is equals to 12 into 12, ठीक है, और टोटल लैम्प्स कितने हैं हमारे पास में, 10 लैम्प्स है, ठीक है, और ईच लैम्प का आउटपुट कितना है, 1600 ल्यूमेंस है, करेक्ट। तो हमारा इल्यूमिनेशन भी हमारे पास गिवन है, जो कि हमारा E is equals to 100 lumen per metre square, ठीक है। ये सारे वैल्यूज हम लोग सब्स्टिट्यूट करते हैं। तो टोटल ल्यूमेंस जो हमारा reaching to the working plane, ये फर्स्ट जो हमारा न्यूमरेटर का वैल्यू क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा 100 हंड्रेड का हंड्रेड पर ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर ईच का एलिमिनेशन है, तो हंड्रेड से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व से, इंटू हमें टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा टेन लैम्प से, तो वो हो जाएगा हमारे पास फोर्टीन थाउजेंड ल्यूमेन। ये हमारे रीच कर रहे हैं वर्किंग प्लेन पे, और टोटल ल्यूमेंस इमिट कितने हो रहे हैं ये तो हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। ये तो हो गया हमारा न्यूमरेटर, ठीक है। और अभी हम लोग डिनोमिनेटर का वैल्यू फाइंड आउट करते हैं, टोटल ल्यूमेंस कितना एक सोर्स से इमिट हो रहे हैं, तो हमारे पास में ईच बल्ब का कितना है सिक्सटीन हंड्रेड ल्यूमेंस है, सिक्सटीन हंड्रेड ल्यूमेंस है, और कितने बल्ब है टेन, तो ये टोटल आ गया हमारे पास में सिक्सटीन थाउजेंड, ठीक है। That means fourteen thousand divided by sixteen thousand अगर हम लोग करते तो जीरो से zero cancel, we will get zero point eight eight, that is zero point nine, इसका ये हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। That means fourteen divided by अगर हम सिक्सटीन करते तो zero point eight eight, zero point eight seven five आता है बेसिकली, तो you can consider as zero point nine. तो यूटिलाइजेशन फैक्टर जो है हमारा उस केस में आ जाएगा हमारा ज़ीरो पॉइंट नाइन, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। एक बार फिर से मैं समझा देता हूँ, एक रूम है हमारा ट्वेल्व बाय ट्वेल्व का, जिसमें टेन लैम्प्स है, four five six seven eight nine ten, ठीक है। उसमें यूटिलाइजेशन फैक्टर में हमें क्या बताता है, टोटल ल्यूमेंस कितने रीच हो रहे हैं वो वर्किंग प्लेन पे, और टोटल ल्यूमेंस कितने इमिट हो रहे हैं लाइट से, ठीक है। तो टोटल ल्यूमेंस रीच कितने हो रहे हैं वो हमारे एरिया से हमें जो एक इल्यूमिनेशन है पर्टिकुलर बल्ब का, तो वो है हंड्रेड ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर से हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और एक है तो अगर हमारे पास टेन बल्ब है तो हम लोग टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, तो टोटल ल्यूमेंस वर्किंग प्लेन पे फोर्टीन थाउजेंड ल्यूमेंस आ रहे हैं, और टोटल इमिट कितने हो रहे हैं वो टेन बल्ब से सिक्सटीन हंड्रेड ल्यूमेंस से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो हमें डिनोमिनेटर का वैल्यू मिल जाएगा। वैल्यू हमने इसमें सब्सिट्यूट कर दिया और हमें वैल्यू मिला पॉइंट नाइन, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। The next question is question number eleven, the shaded pole motor is used for. Shaded pole motor हम लोग लो स्टार्टिंग टॉर्क एप्लीकेशंस के लिए यूज करते हैं, ओके। ऑप्शन सी सी इसका करेक्ट आंसर था, ठीक है। और ये रेटिंग बेसिकली किसके लिए रहता है, शेडेड पोल मोटर का कितना रहता है अगर पूछा जाए तो ट्वेंटी वाट आप कंसिडर कर सकते हो, ठीक है, लेस देन है ट्वेंटी वाट, ठीक है। तो हमारे टॉयज, हेयर ड्रायर, जो कूलिंग फैंस वगैरह में ये हमारे शेडेड पोल मोटर उसमें यूज होता है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। The next question is question number twelve, electrodynamometer type of watt meter consist of. Electrodynamometer type में कितने करंट कॉइल, कितना प्रेशर कॉइल रहता है, तो ये उसमें दो करंट कॉइल्स रहते हैं और एक प्रेशर कॉइल रहता है। इसमें एक टर्म मैं आपको फैक्टर बता दो, एक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये तो हो गए दो फिक्स्ड कॉइल, एक मूविंग कॉइल, ठीक है। ये ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जाता है, मूविंग कॉइल कौन सा होता है और फिक्स्ड कॉइल, तो फिक्स्ड कॉइल करंट कॉइल है, मूविंग कॉइल जो है हमारा करंट, ये प्रेशर कॉइल है, ठीक है। ये आपको कॉइल दिख रहा होगा, but it is it is it is has to be a purely resistive network, purely resistive type of circuit.
It is has to be a purely resistive type of circuit, ठीक है। दैट मीन्स ये जो इसका प्रेशर कॉइल है इसका हम लोग अज्यूम करते हैं प्योरली और हाईली रेजिस्टिव इन नेचर है, ठीक है। बट इसमें क्या होता है, अगर हमारे पास एरर आता है वाट मीटर रीडिंग में due to pressure coil inductance, ये जो प्रेशर कॉइल का इंडक्टेंस के कारण, स्मॉल इंडक्टेंस के कारण इसमें एरर आता है, तो हम लोग उसको स्वैम्पिंग रेजिस्टर से एलिमिनेट करने का ट्राई करते हैं। तो हम क्या करेंगे, एक कैपेसिटर जो है पैरेलल में कनेक्ट कर देंगे, ठीक है, विद अ स्वैम्पिंग रेजिस्टर, ठीक है। और उसका वैल्यू कितना है कैपेसिटेंस का, हम लोग जिसमें हमारा जो प्रेशर कॉइल का हम प्योरली रेजिस्टिव बनाने का ट्राई करते हैं तो वो आता है हमारा C is equal to zero point four one L P upon R S square, ठीक है। ये उसमें एक छोटी सी टर्म थी, ये भी मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करा, ठीक है। तो ध्यान में रखिएगा, इलेक्ट्रोडायनामोमीटर टाइप में दो करंट कॉइल्स रहते हैं, ठीक है, and one pressure coil is there, okay, and it is highly resistive in nature, okay. Option B इसका करेक्ट आंसर था। The next question is question number 13. A generator has a output, a generator has a open circuit EMF as a 18 volt. Its terminal voltage drops to the 15 volt with a load resistance 30 ohms. Calculate its internal resistance. काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है। एक इक्वेशन ध्यान में रखना होगा जनरेटर के लिए क्या होता है, generator EMF EG is equals to terminal voltage plus drop IA into RA, ठीक है। तो यहाँ पे ओपन सर्किट वोल्टेज EG का वैल्यू गिवन है हमारे पास 18, ठीक है। V का वैल्यू हमारे पास कितना गिवन है 15, ठीक है। और यहाँ पे IA का वैल्यू हमें फाइंड आउट करना है, और फाइंड आउट करेंगे तो हम लोग IA will be, ये तो सप्लाई कर रहा है, तो इस केस में क्या हो जाएगा, हमारा वोल्टेज कितना है 15, टर्मिनल वोल्टेज अपॉन इसका कर लोड रेजिस्टेंस कितना है 30, तो ये आ जाएगा हमारे पास 0.5 IA एम्पियर्स में, ठीक है। 0.5 इंटू आर ए का वैल्यू कितना आ जाएगा, आर ए तो हमें फाइंड आउट ही करना है, ठीक है। सिंपली यहाँ पे इंटरनल रेजिस्टेंस ही फाइंड आउट करना है, तो R A will be equal to 6 ohm. इसको आप सॉल्व कर लेते हो, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन था ये, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर था, ठीक है। अगर हम लोग इसका एक सर्किट ड्रॉ करेंगे, ये अगर हमारा ई जी है, ये आर्मेचर है, तो ये आई ए का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक लोड कनेक्टेड है 30 ओम्स का, 15 वोल्टेज का टर्मिनल वोल्टेज था, ठीक है। इसी तरीके से आप इसको समझ जाओगे। काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन था by the way. The next question is question number 14, frequency can be measured using. Frequency measurement के लिए हम लोग कौन सा ब्रिज यूज़ करते हैं, तो उसमें हम लोग वेन ब्रिज यूज़ करते हैं। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। और ये मेजरमेंट के लिए कितने फ्रीक्वेंसी के मेजरमेंट के लिए, दैट मीन्स कौन से रेंज के फ्रीक्वेंसी के लिए हम लोग यूज़ करेंगे, it is from 100 hertz to हंड्रेड किलो हर्ट्ज, ठीक है। ये रेंज भी आपको ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। और it is employed in harmonic distortion analyser, जहाँ पे हम लोग नॉच फिल्टर यूज़ करते हैं, ठीक है। एंड uh, इसका करेक्ट आंसर था Wien bridge, that means frequency can frequency can be measured using Wien bridge. Option C इसका करेक्ट आंसर था। The next question is question number 15। The full load copper loss and iron loss of a transformer are 2500 watt and a 1500 watt respectively. That means full load copper loss कितना है, 2500 watt है, और iron loss जो है वो हमारा 1500 watt है। Copper and iron loss at the half load would be, ये इंपॉर्टेंट आता है, half load, one quarter load, double load, ये ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो कॉपर लॉस तो बेसिकली यहाँ पे चेंज होता है। तो कॉपर लॉस कितना होता है, अगर पार्शियल लोड पे पूछा गया है तो into X square into P C F, P C F L, that means copper loss at full load. तो एक्स स्क्वायर जो फैक्टर है ये हमारा पार्ट ऑफ हमारा फुल लोड है, ठीक है। तो हाफ का वैल्यू बोला गया एट हाफ लोड पे, तो एक्स का वैल्यू हो जाएगा one by two square into copper loss full load पे कितना है 2500 वाट, तो ये आ जाएगा हमारे पास 625 वाट हमारे हाफ लोड पे कॉपर लोड का। और ये बात ध्यान में रखिएगा, आयरन लॉस जो है यहाँ पे, ठीक है, I will highlight this, it is a constant irrespective of change in a load. ये हमारे कांस्टेंट लॉसेस रहते हैं आयरन लॉसेस, तो that means इसका जो 1500 वैल्यू हो चेंज नहीं होगा, इसीलिए हमारा कॉपर लॉस हो जाएगा 625 और आयरन लॉस हो जाएगा 1500 watt at the load of half load, that means half load पे, ठीक है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर था। वन क्वार्टर अगर पूछा गया तो वन बाई फोर स्क्वायर से अगर आप one by four whole square into twenty five hundred का आप कर सकते हो, ठीक है, रिस्पेक्टिवली वैल्यूज चेंज हो जाएगी। The next question is question number 16, the function of a computer. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। हमारा जो डीसी मशीन का एक सेशन था, ठीक है, डीसी मशीन का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन on DC machine, उसमें ये काफ़ी बार मुझे कमेंट्स किया स्टूडेंट्स ने, ठीक है। हम लोग एक ही एक टर्म ध्यान में रखे हुए उसी तरीके से गलत करके आ जाते हैं काफ़ी बार कन्फ्यूजन। मैंने हर एक कमेंट को वहाँ पे जाके रिप्लाई किया, आप जाके देख सकते हो। सिंपली वहाँ पे जो मैंने क्वेश्चन पूछा था वहाँ पे हमने मोटर के रिगार्डिंग पूछा गया पूछा था, लेकिन काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने कंप्यूटर का जो आंसर था वो AC to DC, AC to DC ऐसा करके मार्कअप किया था। बट ध्यान में रखिएगा दो इंपॉर्टेंट चीज़ है। फंक्शन ऑफ अ कम्यूटेटर में क्या रहता है, डीसी जनरेटर में is to convert alternating current to direct current. DC generator की बात करते हैं, बट वहाँ पे मैंने मोटर पूछा था, ठीक है, या वाइस वर्सा आप जाके देख सकते हो, ठीक है। मोटर में क्या होता है, ये कन्वर्ट करता है हमारा DC current to AC current, alternative current, so that हमारा एसी वोल्टेज डेवलप हो सके आर्मेचर के अंदर। तो ये दोनों भी कंफ्यूजन नहीं होना है। डीसी जनरेटर में बात किया तो अल्टरनेटिंग टू डीसी करना है, मोटर में पूछा गया तो डीसी टू एसी, ये इंपॉर्टेंट फैक्टर है। आप क्विकली इसको कम्यूटेटर इन डीसी मोटर करके अगर आप मार्कर मार्कअप करके आओगे कि सिंपली एसी टू डीसी करता है, तो वहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन वही रहेगा और सबसे पहला वही आप गलत करके आओगे। काफ़ी बार मैंने एनालाइज किया ये क्वेश्चन भी, ठीक है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। मैंने लाइव्स में भी ये चीज़ें, लाइव सेशंस में भी मैंने ये सारी चीज़ें नोटिस किया है, ठीक है। सो इसलिए यहाँ पे कंफ्यूज कर कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। डीसी जनरेटर की बात किया तो ये कहा, ये तो सिंपल आ जाएगा। एसी टू डीसी मोटर की बात किया तो it will be get reversed, okay. तो वो कम्यूटर क्या है हमारा बेसिकली, ये तो एक हमारा मैकेनिकल रेक्टिफायर है और इन्वर्टर है जिसे डिपेंड करता है, ठीक है। The next question is question number 17. In a series RLC circuit the impedance is dash and current is dash at a resonance. Resonance में जब हमारा इंडक्टिव रिएक्टेंस और एक्सएल और कैपेसिटिव रिएक्टेंस इक्वल हो जाते हैं तो हमारा सर्किट जो है हमारा as a purely resistive circuit करके बिहेव करने लगता है, ठीक है। तो उस केस में हमारे इंपेडेंस जो है उस RLC series circuit series circuit की बात करें तो वो मिनिमम रहता है और जो करंट है वो मैक्सिमम रहता है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। इसी के पैरेलल कंडीशन में उसके कंडीशन रिवर्स हो जाती है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। In a series RLC circuit the impedance is minimum and current is maximum. Okay, next question is question number 18. Cables used for underground services from 33 kV to 60 kV are. 33 to 60 kV के लिए हम लोग कौन सा केबल यूज करते हैं, तो वो हम लोग extra high tension cable use करते हैं। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर था, ठीक है। And here is a chart which I have presented to you. इसमें एक्स्ट्रा हाई टेंशन केबल आप देख सकते हो, एक्स्ट्रा हाई टेंशन केबल ये 33 टू 66 केवी के लिए। बाकी जो लो टेंशन है, हाई टेंशन, सुपर टेंशन और एक्स्ट्रा सुपर टेंशन केबल, ये भी चार्ट आपको ध्यान में रखना होगा। इसमें से कोई भी एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, ठीक है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर था। 33 टू 60 केवी के लिए हम लोग extra high tension cable use करते हैं। The next question is question number 19. In a drain characteristics of a junction field effect transistor, drain current is maximum when VGS is drain characteristics में जब ड्रेन करंट मैक्सिमम रहेगा हमारा VGS का वैल्यू उस टाइम पे कितना होना चाहिए? VGS का वैल्यू हमारा जीरो होना चाहिए। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है। That means when VGS is zero a drain current will be maximum. और ये शॉकलीज इक्वेशन से हमें बता, पता चलता है। शॉकलीज इक्वेशन में क्या बताता है, ID is equals to, ये एग्जामिनेशन में ये भी पूछा गया है, ये इक्वेशन भी ध्यान में रखिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। One minus V G S upon V P का होल स्क्वायर, ये सेम क्वेश्चन के फॉर्म में पूछा गया, इसलिए मैं आपको सारी चीज़ें बताता हूँ, ठीक है। VGS क्या है हमारा, गेट टू सोर्स वोल्टेज है, IDSS क्या है, drain to source saturation current है, ठीक है, और VP क्या है हमारा, pinch off voltage, peak voltage नहीं, पिंच ऑफ कहते हैं उसको, पिंच ऑफ वोल्टेज, ठीक है।
तो यहाँ पे शॉकलीस इक्वेशन के बाद पता चलता है कि जो ड्रेन करंट है हमारा मैक्सिमम रहता है वीजीएस जब हमारा जीरो रहता है, और ये हमारा डिक्रीज होता है with increase in that, with increasing in a positive gate to source voltage. ऐसे यहाँ पे जो इंक्रीज हो रहा है ये positive gate to source voltage हो रहा है, और वीजीएस जो है यहाँ पे वीपी आ जाएगा इस लाइन पे, ठीक है। तो ड्रेन कैरेक्टरिस्टिक्स में ड्रेन करंट मैक्सिमम रहेगा जब हमारा वीजीएस का वैल्यू जीरो रहेगा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर था गाइस, ठीक है। The next question is the transformer ratio K of a step down transformer की, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर की बात की है, ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो क्या है हमारा, K is equals to V two upon V one is equals to E two upon E one is equals to N two upon N one, ठीक है। तो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर की बात किया गया तो उस केस में हमारा के का वैल्यू लेस देन वन रहता है, इंपॉर्टेंट है, बेसिक सा क्वेश्चन था। और अगर स्टेप अप का वैल्यू पूछा गया तो K will be greater than one, okay. Option D इसका करेक्ट आंसर था। सो ये गाइस टॉप इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे आज के सेशन के लिए। नेक्स्ट सेशन के लिए मैं आपको क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ। क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है। In case of alternator connected to infinite bus the active power can be varied from. इसका करेक्ट आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करेक्ट करना होगा। I choose the top ten students, और मैं ये जो मैंने सेशन यहाँ पे मार्कअप करके रखा है इसको भी जाके देखना होगा। जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है हमने डिस्कस किया है, ठीक है, हमारे चैनल COACHIFY पे, ठीक है। तो आई होप आपको ये सेशन समझ में आएगा। हमारे नए चैनल COACHIFY को यहाँ पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं, प्रीवियस सेशन को यहाँ पे आप क्लिक करके भी वॉच कर सकते हैं। आपको हमारे, हमारे इंस्टाग्राम पेज पे भी फॉलो करना होगा और PDF के लिए हमारे COACHIFY अंडरस्कोर ऑफिशियल और Electrical Engineering MCQs को ज्वाइन करेगा। So guys, for the next time I will see you and have a nice day.